Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज शुरू करेंगे एक्सरसाइज 8.1 से question number 3। Show that if the diagonals of a quadrilateral bisect each other at right angles then it is a rhombus. आपको शो करना है कि अगर कोई क्वाड्रिलेटरल उसके जो डायगोनल्स हैं वो 90 डिग्री पे बाइसेक्ट कर रहे हैं तो वो एक रोम्बस होगा। अब ये आपके सामने क्वेश्चन है, ये ए बी सी डी मैंने एक क्वाड्रिलेटरल बनाया है और इसमें आपको ये गिवन है कि ये जो डायगोनल्स है ना ए सी और बी डी, ये बाइसेक्ट कर रहे हैं एट राइट एंगल यानी कि 90 डिग्री पर। तो इसमें ये चीज़ें गिवन है कि ए ओ और ओ सी आपस में बराबर है क्योंकि बाइसेक्ट कर रहे हैं, और बी ओ और ओ डी ये चीज़ आपस में बराबर है, और यहाँ पे सारे के सारे जो एंगल्स हैं ये 90 डिग्री के हैं। ये दो चीज़ें आपको गिवन है। आपको प्रूफ करना है कि ए बी सी डी एक रोम्बस है। रोम्बस का मतलब होता है रोम्बस की जो चारों साइडें होती हैं ना वो बराबर होती हैं। अगर आप ये प्रूफ कर दें कि ए बी, बी सी और सी डी और डी ए ये चारों साइडें आपस में बराबर है तो आपका रोम्बस प्रूफ हो जाएगा। तो चलिए शुरुआत कैसे करेंगे इसकी। सबसे पहले आप गिवन लिखेंगे। गिवन में लिखेंगे let us draw a quadrilateral A B C D in which A O is equal to O C and B O is equal to O D. A O C के बराबर है, बी ओ ओ डी के बराबर है। लेट अस इसलिए लिखेंगे क्योंकि फिगर आपको देनी रखी है, आपने अपनी तरफ से बनाई है और इसमें ये जो डायगोनल्स हैं ये बराबर है। दूसरी चीज इसमें ये भी बराबर है कि A O B, B O C, C O D और ए ओ डी ये जो चार एंगल्स हैं चारों के चारों बराबर हैं और ये 90 डिग्री के हैं। आपको प्रूफ करना है कि एक रोम्बस है। रोम्बस प्रूफ करने के लिए चारों साइडों को आप बराबर प्रूफ कर देंगे तो ये रोम्बस ऑटोमेटिक प्रूफ हो जाएगा। चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन की। देखिए क्वेश्चन की स्ट्रेटेजी ये रहेगी कि स्टेप्स इसके बहुत सिंपल है। आपको A B, B C, C D और डी ए प्रूफ करनी है कि ये बराबर है। तो ए बी और बी सी जैसे इन दो ट्राइंगल में आई तो इन दो ट्राइंगलों को लेके कॉन्ग्रुएंस प्रूफ कर देंगे और सी पी सी टी से ए बी बी सी के बराबर प्रूफ हो जाएगी। उसी तरह से फिर बी सी और सी डी को बराबर प्रूफ करना है तो ये वाला और ये वाला ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंस कर देंगे और सी पी सी टी से बी सी और सी डी प्रूफ हो जाएगी। फिर आपको प्रूफ करना है कि सी डी डी ए के बराबर है, तो सी डी वाला और ए डी वाला ये जो ट्राइंगल ये दो हैं इनको कॉन्ग्रुएंस प्रूफ कर देंगे और सी पी सी टी से सी डी और ए डी बराबर प्रूफ हो जाएंगी। इतना सिंपल है ये। फिर इनका नाम रख लेता हूं मैं, ये जैसे triangle 1, triangle 2, triangle 3, triangle 4। अब कॉन्ग्रुएंस करना शुरू करते हैं। सबसे पहले ए बी और बी सी वाली जो साइड से ट्राइंगल बन रहा है उसे लेते हैं।
In triangle AOB and triangle COB. Congruence में आपको ट्रायंगल का जो नाम है ना वो बड़े ध्यान से लेना होता है। यहाँ पे अगर आपने ए ओ बी ले लिया फिर उसके हिसाब से आप सी ओ बी लोगे, क्योंकि ए ओ बराबर है और यहाँ पे सी ओ इसके बराबर है, तो नाम का इसमें ध्यान रखना है आपको। अब इन दो ट्रायंगल के अंदर ए ओ और ओ सी ये जो लाइन है ये आपको गिवन दे रखी है, बराबर है, तो A O is equal to C O हो गया। रीजन में लिखेंगे गिवन। फिर एंगल ए ओ बी और एंगल सी ओ बी ये आपस में बराबर है क्योंकि ईच 90 है। Angle A O B is equal to angle C O B, reason each 90, ये भी गिवन ही है आपको। तीसरी चीज, ये जो बी ओ साइड है ये दोनों में कॉमन है, तो B O is equal to B O, reason में कॉमन। कोई चीज जब दोनों ट्रायंगल के अंदर होती है तो वो कॉमन होती है। ये हुआ साइड, ये हुआ एंगल और ये होगी साइड। तो साइड एंगल साइड से ये दोनों के दोनों ट्रायंगल जो है कॉन्ग्रुएंस प्रूफ हो गए। Therefore triangle A O B is congruence to triangle C O B. कौन सा रूल लगा? By side angle side. Triangle congruence proof हो गए। तो इसके करस्पॉन्डिंग पार्ट यानी 90 का एंगल है, यहाँ 90 का एंगल है, इसके सामने ए बी और इसके सामने बी सी, तो ये करस्पॉन्डिंग पार्ट हो गए। तो करस्पॉन्डिंग पार्ट बराबर होते हैं कॉन्ग्रुएंस ट्रायंगल्स के। तो देयरफॉर इसका साइड ए बी और इस ट्रायंगल का साइड बी सी, ये दोनों बराबर हो गए और रीजन में लिखेंगे सी पी सी टी। ये फर्स्ट रिजल्ट है। फर्स्ट कर दिया हमने प्रूफ कि ए बी बी सी के बराबर है। अब बी सी को सी डी के बराबर प्रूफ करना है और इन दो ट्रायंगलों को लेना है, नंबर टू और नंबर थ्री को। चलिए लेते हैं। Now in triangle BOC and triangle DOC, BOC और डीओसी ट्रायंगल में अब हम लिखेंगे तीन चीजें जिनसे ये कॉन्ग्रुएंस प्रूफ होगा। सेम टू सेम बिल्कुल यही वाली चीजें हैं जो लिखी जाएंगी। यहाँ पे पहले लिखेंगे आप BO बराबर है DO के, फिर इसमें एंगल लिखेंगे BOC बराबर है डीओसी के, एंगल BOC बराबर एंगल डीओसी के। इनके रीजन लिखेंगे, ऊपर वाले का रीजन है गिवन, इसका रीजन भी गिवन ही है क्योंकि ये ईच 90 है, दोनों 90 डिग्री के हैं। और फिर जो कॉमन साइड है दोनों में वो लिख देंगे OC is equal to OC, OC is equal to OC और ये है कॉमन।
तो वो तीन चीज़ें मिल गई मेरे को, ये साइड मिल गया, एंगल मिल गया, साइड मिल गया। तो देयरफॉर ये दोनों triangle B O C is congruence to triangle D O C, rule लगा साइड एंगल साइड, कॉन्ग्रुएंस तो हो गए। अब यहाँ से सी पी सी टी से मेरे को B C is equal to C D मिल गया, क्योंकि ये इसके करस्पॉन्डिंग पार्ट है। देयरफॉर इसका बी सी इसके सी डी के बराबर, रीजन सी पी सी टी। ये नंबर टू रिजल्ट। अब नंबर थ्री रिजल्ट में आएगा कि सी डी को ए डी के बराबर प्रूफ कर देंगे और थर्ड और फोर्थ ट्रायंगल को लेंगे और कॉन्ग्रुएंस प्रूफ करेंगे पहले। चलिए अब ले लेते हैं ट्रायंगल थ्री और फोर्थ को। नाउ इन ट्रायंगल, नाम लिखेंगे इनका C O D and A O D, C O D and triangle A O D. तो सी ओ डी के अंदर और ए ओ डी के अंदर सबसे पहले तो ये साइड ही लिख लो जो बराबर है, C O is equal to A O और ये रीजन गिवन। फिर बीच का एंगल लिख लें, C O D A O D each 90, angle C O D is equal to angle A O D, reason each 90 degree. फिर वो साइड लिख लें जो कॉमन है, इसमें कॉमन डी ओ है, डी ओ इसमें भी है इसमें भी है, तो D O is equal to D O, reason common. तो ये भी साइड, ये एंगल है और ये साइड है, तो साइड एंगल साइड से ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंस प्रूफ हो गए। Therefore triangle C O D is congruence to triangle A O D, rule लगा side angle side, congruence proof हो गए। तो सी पी सी टी से सी डी और ए डी बराबर हो गया, C D is equal to A D, reason C P C T. ये नंबर थ्री रिजल्ट। अब आप अपने रिजल्ट्स पे ध्यान दीजिए। देखिए नंबर वन में क्या लिखा हुआ है, A B is equal to B C, तो फ्रॉम वन टू एंड थ्री, अब वन टू थ्री से हम अपना रिजल्ट बनाएंगे। वन में लिखा है A B is equal to B C, ठीक है, A B is equal to B C हो गया। सेकंड में लिखा हुआ है B C is equal to C D, तो बी सी के सामने सी डी है ना इज इक्वल टू, तो B C is equal to यहीं पे लिख देंगे सी डी। थर्ड रिजल्ट में देखें C D is equal to A D, तो ये सी डी है, C D is equal to A D. बिल्कुल लाइन से मैंने सम को किया है ताकि लाइन से ही आंसर आ जाए। तो A B is equal to B C, B C is equal to C D और C D is equal to A D, यानी चारों के चारों जो साइड्स हैं इस Quadrilateral की ये आपस में बराबर प्रूफ होगी। और जिस Quadrilateral की चारों साइडें बराबर हो, बीच में 90 डिग्री के एंगल बन रहे हो, जो बाइसेक्टर होता है डायगोनल्स का, वो रोम्बस होता है। तो बस हमें सिर्फ इतना ही प्रूफ करना है कि इसकी चारों साइडें बराबर हैं, बाकी दो कंडीशन तो इसमें गिवन ही है रोम्बस होने के लिए। तो therefore A B C D is a rhombus. सवाल खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।